Welcome student तो यहाँ पे हमारे पास एक halo alkane halo arene class twelve के NCERT Exemplar के अंदर के क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखो diphenyl are potential threat to environment how are this produce from aryl halide जो डाइफिनाइल होते हैं वो पोटेंशियल थ्रेट होते हैं एनवायरनमेंट के लिए तो इसको हम कैसे बना सकते हैं अरिल aryl halide लेके, वो यहाँ पे हमें समझना है। तो पोटेंशियल थ्रेट मतलब आप ऐसा पकड़ के चलो कि इनका यूज करने से एनवायरनमेंट के अंदर यहाँ पे जो एक एक थोड़ा सा डेंजरस कंडीशन यहाँ पे धीरे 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 पैदा हो जाता है। तो ये एक हमारे लिए अच्छी बात नहीं रहेगी, इसलिए इसको पोटेंशियल थ्रेट बोला जाता है। अभी यहाँ पे हम समझेंगे क्या, देखो ये डाइफिनाइल के अंदर क्या आता है, पीपी डाइक्लोरो फिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन मतलब डीडीटी हम बोलते कि एक ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड से इसको हम पोटेंशियल थ्रेट टू एनवायरनमेंट बोलते हैं because their early years of its extensive use यहाँ पे क्या हो जाता है, हो गया यहाँ पे हाई टॉक्सिसिटी यहाँ पे हो गया, फिश हो या many insect also develop resistance toward it, तो उनके अंदर वो एक रेजिस्टेंस पैदा हो गया ज़्यादा यूज करने की वजह से, उनके अंदर एक थोड़ा सा चेंज हो गया कि वो इस डीडीटी को वो एक सहन करे। तो यहाँ पे हम ऐसा बोलते हैं कि इसको एक रेजिस्टेंस पैदा हो गया। Chemical stability of DDT and its fat solubility compound, the problem in the chemical aspect, DDT is not metabolized very rapidly और solubilize effectively by animals. Animal के अंदर इसका सोल्यूबिलिटी कम हो जाता है, उसका मेटाबॉलिज्म भी यहाँ पे इतना ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ पे क्या हो जाता है फिर, ये कहाँ से जाता है, ingestion continue at steady rate, तो कंटिन्यूस हमारे बॉडी के अंदर यहाँ पे स्टोर हो जाएगा DDT buildup within the animal over time, तो उसके अंदर बहुत यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके बहुत यहाँ पे हमारे बॉडी के अंदर यहाँ पे सेटल हो जाएगा और वो एक या हम हमको हो जाएगा या एनवायरनमेंट को हो जाएगा, तो एनवायरनमेंट के अंदर भी थोड़ा थोड़ा सेट सेट होने के बाद वो एनवायरनमेंट को डैमेज कर सकता है। तो एक सीरियस प्रॉब्लम यहाँ पे हम बोलेंगे कि डाइफिनाइल कंपाउंड का हमें भी और एनवायरनमेंट को भी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे इसको बनाने की यहाँ पे हमारे पास दो मेथड है, एक तो है यहाँ पे हमारे फिटिंग रिएक्शन। तो यहाँ पे देखो ये यहाँ पे aryl halide यहाँ पे यूज किया हमने दो मोल, दो मोल सोडियम डाइथर यहाँ पे, और यहाँ पे एक्स यहाँ पे बाहर गया, देखो ये वाला पार्ट जो है वो बाहर गया, एन एक्स यहाँ पे बाहर गया, और ये कार्बन और ये कार्बन दोनों रिंग का आपस में कनेक्ट हो गया, तो this is the diphenyls. तो अभी यहाँ पे एक तो हो गया फिटिंग रिएक्शन, दूसरा हो गया अभी दूसरा जो रिएक्शन है वो है उलमन यहाँ पे रिएक्शन। तो उलमन रिएक्शन के अंदर क्या होता है, हमें aryl halide यहाँ पे हमने लिया हुआ है, उसको कॉपर के अंदर डालेंगे तो यहाँ पे देखो आपका क्या प्रोडक्ट मिल गया, हीट करेंगे तो यहाँ पे डाइफिनाइल वाला कंपाउंड यहाँ पे आपको मिल गया, this is the diphenyl. तो ये हो गया आपका डाइफिनाइल, और यहाँ पे जो आपका जो है बाय प्रोडक्ट बाहर जाएगा, फिलहाल वो यहाँ पे हमने लिखा नहीं है। तो टू मेथड है, यहाँ पे उलमन रिएक्शन है, यहाँ पे फिटिंग रिएक्शन है, इनमें से यहाँ पे जो फिटिंग रिएक्शन बहुत कॉमन है, तो मतलब टेक्स्ट बुक के अंदर यहाँ पे दिया हुआ है इसको। तो I have इस क्वेश्चन को आप बहुत अच्छी तरह से समझ गए होंगे। I have understand explanation, thank you.